Hello friends, welcome to my channel. ये हेयर एक्सेसरी जो है ना, मेरी चैनल पे बड़ी डिमांड में है कि इसका Hair Style दिखाओ। तो मैंने ये जो मेकअप लुक किया था ना, इसके बाद मैंने ये Hair Style बनाया था। वीडियो शेयर ही नहीं कर पा रही थी मैं, ऑयली बाल थे उस दिन मेरे, जिस दिन मैंने ये वीडियो शूट किया था। तो मैंने हेयर वॉश नहीं किया और मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि ऑयली बालों पे भी आप कितना मस्त Hair Style बना सकते हो। मैंने एक बहुत ही मस्त सा Hair Style बनाया है। साइड की मांग निकाली है मैंने, और क्योंकि मेरे बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं, मैं थोड़े थोड़े से पार्टीशन ले रही हूँ और अपने बालों में वॉल्यूम ऐड करने के लिए एक पूफ क्रिएट कर रही हूँ आर्टिफिशियल। आप चाहे तो आर्टिफिशियल पूफ जो होते हैं ना, उन्हें भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं आपको सिर्फ इस हेयर एक्सेसरी को यूज़ करना बता रही हूँ। सिंपल से ट्विस्ट कर रही हूँ मैं बालों को और बस थोड़ा सा वॉल्यूम दे रही हूँ। साइड की मांग मैंने निकाल रखी है और आप मेरे बालों की हालत देखोगे ना, इतने ऑयली हैं और मैंने अभी चुटिया बना रखी थी <laughs> मैंने अभी ना चोटी बना रखी थी। तो ये आप देखोगे ना, बट बहुत सिंपल सा बट बहुत ही ब्यूटीफुल Hair Style आप बना सकते हो। सिंपल ट्विस्ट करना है आपने फ्रंट से। आप चाहो तो चोटी भी बना सकते हो, जैसे हम लोग साइड वो बनाते हैं ना, चुटिया बनाते हैं बच्चों की या अपनी, वैसे ही आप चोटी भी बना सकते हो। और बस मैं सिंपल से ट्विस्ट कर लूँगी और साइड बन बना के दिखाऊंगी मैं आपको, ताकि कैमरे में वो दिख जाए। वैसे सेम Hair Style मैं अभी साइड में फ़ोटो लगा दूंगी, वो मैंने एक पार्टी में लहंगे के साथ बनाया था, बट पीछे बन बनाया था, तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। और वॉल्यूम देने के लिए थोड़ा सा मैं पिन पिंच कर लूँगी अपने बालों को। ये जो Hair Style है ना, ये बहुत ही आसान है। अब आप देखो, मैंने साइड में चोटी बना ली है अपने बालों की, यहाँ पर आप देखेंगे, ताकि मैं साइड में इसीलिए बना रही हूँ ताकि मैं कैमरे में आप लोगों को दिखा सकूँ, क्योंकि मुझे लगता है ना कि जब मैं पीछे बनाऊंगी तो पता नहीं कैमरे में शूट होगा या नहीं होगा, इसलिए मैं साइड बन बना के दिखा रही हूँ। यहाँ पर आप देखोगे मैं सिंपल सी पतला वाला जो रबड़ बैंड होता है उसे लगा लूँगी और अपने जो ये ओरिजिनल बाल है ना मेरे छोटे से, इसका एक छोटा सा अंडे के साइज़ का जूड़ा बना लूँगी। मेरा उतना ही छोटा जूड़ा बनता है, इसीलिए मुझे इन सब एक्सेसरीज़ की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके बाल लंबे हैं तो वही भगवान की दुआ है आपके ऊपर। <laughs> तो मेरे तो बाल भाई बहुत छोटे से हैं, तो मैं एक छोटा सा जूड़ा बना लूँगी और इस एक्सेसरी को यूज़ कर लूँगी उसके ऊपर। इस हेयर एक्सेसरी को यूज़ करना कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। आपने जूड़ा पिन आपके पास होनी चाहिए। और ये हेयर एक्सेसरी जो मैंने ली है ना, ये हाईलाइटेड बालों की कलर की ली है। आप चाहो तो नॉर्मल कलर की भी ले सकते हो। सिंपल मैंने एक साइड से लिया है और जूड़े पिन से इसे लगाती जाऊंगी मैं अपने बालों में, और बस गोल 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 घुमाते रहना है आपने, जलेबी बनाते रहनी है और जूड़ा पिन यूज़ करते रहनी है। देखो जब आपकी हेयर एक्सेसरी आधी हो जाएगी ना, अभी तो मैं अपने बालों में सिर्फ इसे ऊपर की तरफ लपेट रही हूँ, जब मेरा ये हेयर एक्सेसरी आधा हो जाएगा तब मैं क्या करूँगी, जो सामने की तरफ दिख रहे हैं ना मेरे ब्लैक कलर के बाल, उसको भी कवर कर लूँगी। क्योंकि देखो भाई मेरे बाल तो काले हैं, अब जूड़े में एक्सटेंशन दिखेगा गोल्डन कलर का और मेरे ओरिजिनल बाल दिखेंगे ब्लैक कलर के, तो वो बहुत ही वियर्ड लगेगा। तो मैं अपने ओरिजिनल बाल पूरे कवर कर लूँगी। अभी मैं आपको दिखाऊंगी तो आप देखना मेरे ओरिजिनल बाल बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं, जो कि बहुत ही सही लगने वाला है। तो आपके पास होनी चाहिए सिर्फ ये एक्सेसरी, हेयर एक्सेसरी और जूड़ा पिन। ये आप देखो, अब मेरे ओरिजिनल बाल बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं।
इस Hair Style को डेकोरेट करने के लिए आप कई तरीके के हेयर एक्सेसरीज़ का यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे वाइट कलर के फ्लावर्स यूज़ कर रही हूँ, आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं ये। ये भी आपको अमेज़ॉन पे बहुत ईजिली मिल जाते हैं। मैं आपको दोनों का लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चाहे ये hair extension हो या फिर ये हेयर एक्सेसरीज़ हो, तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। वैसे ये जो वाइट वाला मैंने यूज़ किया ना, ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था। आपको मैं गोल्डन कलर के हेयर एक्सेसरीज़ का दे दूँगी लिंक। बहुत ही इंस्टेंटली बन जाता है ये और बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। देखो मैंने कितना मस्त जूड़ा आपसे बात करते करते दो मिनट में रेडी कर लिया और इसे मैं पार्टी में भी बना के चली जाती हूँ। I hope ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाओगे। और ऐसे छोटे छोटे Hair Style, मस्त मस्त Hair Style देखना चाहते हो जो आप छोटे से बालों में भी बना सकते हो, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे ये Hair Style बहुत ब्यूटीफुल लगता है, बिलीव मी बहुत ब्यूटीफुल लगता है। मैंने तो कलर्ड हेयर ले रखे हैं, आप चाहो तो प्लेन एक सिंगल कलर के भी यूज़ कर सकते हो। वैसे आपको ये Hair Style कैसा लगा मुझे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। I hope video पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएंगे। Thank you, thanks for watching, bye. और हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात तो मैं आपसे करना ही भूल गई कि अगर आपने ये मेकअप लुक नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिएगा, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। फटाफट से कैसे आप मेकअप कर सकते हो इंस्टेंटली, वो मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। तो instant makeup with instant hair style. I hope video पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे। दो मिनट वाला Hair Style और देखना चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you, thanks for watching, bye.